प्रधान मंत्री पुष्प कमाल दाहाले एकिकरे स्वास्ते बिज्यान प्रतिष्ठान निर्माण गना आवश्चिक रहे को बताएका सन् बुदवार पाटन स्वास्ते बिज्यान प्रतिष्ठान को प्रथम दिक्षान्त समहार वलाई ललितपूर मा संभोधन गरदे उनले इस्तो बताएका हुन प्रधान मंत्री दाहाले देश भीत्रका सबई चिकेसा तथा स्वास्ते बिज्ञान प्रतिष्ठान हरुको बेवस्था पज़ शंचालन नियमन का लागी चिकेसा शुक्षार स्वास्ते सेवा मा रहेको दोहर पन हटाओना एकी क्रिश स्वास्ते प्रतिष्ठान निर्माण गरना आवश्यक रहेको बताएकासन। उनले सबई नागरिकलाई आदरफुत तथा गुणस्तरी अस्वास्ते सेवा उपलब्द गरावना सबई स्वास्ते सस्ता सामुदाएक अस्वताल एवम शहकारी अस्वताल हरुको छमता विकास मापने ध प्रधान मंतरी दहाले स्वास्ते सेट्रमाँ दिन प्रतिदिन नया नया चुनोहती हरु देखा परी रहेको बताएकासन। उले निपाल को अधिकामश भुवाद ग्रामेड शेत्र रहेको रहेको बताएकासन। हरुको देश प्रतिर अधिर वह को चिकत्षा तथा स्वास्त्रियान प्र्तिस्टाण रुम वेवसतापन चंचालाण रं नीयमन का लाजागी शिखत्षा सिर्च Maar रहेको दुहरो पन हटाउना एक फक्रित स्वास्त्रफियान प्रतिस्टाण नेरमानुदनदना अव कास्मा पनी तेतिक ही ध्यान दिना आवसेक छ नेपालाई मेडिकल सिच्छा को हब का रुपमा विकात करने तर्प शरकार ले आवसेक तयारी गरी रहेको जानकारी पनीम्म एस अफसर मा गरावना चाहांचो स्वास्त शिच्छाला केबल साइद्धान्तिक सिच्छा को रुपमा मात्र नवई बेवारिक र मानविये मुल्ये मार्नेता एवं सम्वेदाना समेत लाई द्यान मा राखी प्रतिस्तान दे आगामी दिन मा अजा अगरगामी र दूर्दसी रुपमा इस्ताफित गर्ना पनिमा विश्वास्त बेग्त गर्न चाहन्चु स्वास्त छेत्रमा दिन प्रति दिन नय नय चुनुट इहरु देखा परिरायका चिन नेपाल को अधिकांच भुवाद ग्रामील छेत्र रुएको संदर मा ग्रामील छेत्रमा इस्तरिय श्वास्त उपचार का लागी पुत्तर दाइत्यको भावनावत प्रेदित चिकित्सव उत्पादन गर्ने रश्वास्त शेवा को पहुंच ग्रामील इस्तर सम्म विश्तार गर्देई जानुकर में आवसेक्ता छरु शादनेक श्वास्त श्वास्तारु सबल्र सुद्रीड भाय मात्र आम नेपाली दि कारले सबभई सादनीक अस्पताल अर्गो छेमता विकाहला कुछ प्राथ्यमिल्ता मां राखेगो छाओ स्वास्ताष्यवामा सबभई को पहुंच सबभई स्वास्तारियता साथे समुदायमा मानव स्वास्ताला प्रभाप पारने सामाजिक, सांस्कृतिक, बाताबरोंीय क्परतिस्तान ले अजय पहलगदह में आपक्थ्यार विष्वास्त पने मवेच्ट गर्ना चाहांना। प्रधान मतुरे दाले सार्वजनिक स्वास्ते स्वास्ते राखी को बताई है